और देखिए, आपके यहाँ के एक अधिकारी जाते जाते बच गए। नहीं पता, नहीं समझे, नहीं समझे अभी, नहीं समझे, समझ गए अकलेमंदी सर। अब इतना नहीं समझेंगे तो अकाउंट का काम काम गया। हाँ, क्योंकि सबको खुश नहीं रह सकते, क्योंकि रिसोर्सेज सीमित हैं और आवश्यकताएं अधिक होती हैं। और अकाउंट डिपार्टमेंट तो अपने आप में ही एक ऐसा डिपार्टमेंट होता है जिसकी जिम्मेदारी लेकर आप सबको, आप सबको खुश नहीं रख सकते। कोई न कोई नाराज होगा, पक्की बात है, क्योंकि संसाधन सीमित होते हैं। और देखिए, आपके यहाँ के एक अधिकारी जाते जाते बच गए। नहीं पता, नहीं समझे, नहीं समझे अभी, नहीं समझे, समझ गए अकलेमंदी सर। अब इतना नहीं समझेंगे तो अकाउंट का काम काम गया। हाँ, क्योंकि सबको खुश नहीं रह सकते, क्योंकि रिसोर्सेज सीमित हैं और आवश्यकताएं अधिक होती हैं, और कई बार हमें किसी को मना भी करना पड़ता है, ना भी बोलने का अभ्यास होता है, और यह अभ्यास आप लोगों का होना चाहिए। हर चीज़ में हाँ बोलना ये भी ठीक नहीं है, और कभी-कभी किसी की नाराज़गी भी मोल लेनी पड़ती है। लेकिन इतनी चुनौतियों के बाद भी आपके यहाँ रशिका चौबे जी ने भी और उनकी लीडरशिप ने, इस विभाग ने जिस तरीके से काम किया है, मैं उसकी भूरी भूरी प्रशंसा करता हूँ, उसकी मैं सराहना करता हूँ। और मैं ईश्वर से कामना करता हूँ कि आने वाले समय में यह डिफेंस अकाउंट डिपार्टमेंट और फ्लोरिश करे, फले फूले, आगे बढ़े। साथ ही साथ मुझे यह भी विश्वास है कि आप सभी इसी प्रकार निष्ठा और लगन के साथ अपनी भूमिका का निर्वाह भविष्य में भी करते रहेंगे। और इस अवसर पर इससे ज़्यादा कुछ न कहते हुए मैं विभाग की चल रही समस्त योजनाओं की सक्सेस के लिए, उसकी कामयाबी के लिए, उसकी सफलता के लिए हार्दिक शुभकामनाएं देता हूं। काम है वह डिफेंस सेक्टर के फाइनेंस सिस्टम में एक वॉचडॉग यानी चौकीदार की भूमिका का भी है। और एक चौकीदार का यह भी काम होता है कि वह जिस घर की सुरक्षा कर रहा है उस घर में कोई अनावश्यक प्रवेश न करे। चौकीदार को इस बात की सजगता बरतनी पड़ती है। इसलिए मैंने आप सबको यह सुझाव दिया था कि आप एक ऐसा मैकेनिज्म, एक ऐसा विजिलेंस का मैकेनिज्म डेवलप करें कि यदि किसी भी अधिकारी के कामकाज में कोई संदिग्ध गतिविधि आपको दिखाई दे तो उसका त्वरित रिव्यू किया जा सके। काम कठिन है और कम ये कोई बहुत ज़्यादा लोगों को खुश करने वाला नहीं है, इससे दो चीजें होंगी। पहला तो यह कि आप उस प्रॉब्लम से जल्दी से जल्दी डील कर पाएंगे और दूसरा आप पर देश की जनता का की देश की जनता का विश्वास, देश की जनता का भरोसा भी बढ़ेगा।